Hello friends, welcome back to the channel. मैं robin_dhiman आपका स्वागत करता हूं। और भाई इस वीडियो में हम बात करेंगे न्यूजीलैंड के लेटेस्ट ट्रैवल के बारे में। तो भाई insta पे काफ़ी लोग पूछ रहे हैं इसके बारे में भी कि अभी के टाइम में, अभी Feb चल रहा है और अभी के टाइम में कैसी सिचुएशन है, न्यूजीलैंड लोग ट्रैवल कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, या फिर कर रहे हैं तो फिर कैसा है, immigration कैसा है, लोग जा रहे हैं कि नहीं जा रहे। तो बहुत सारे लोगों की कमेंट्स आ रहे हैं, पूछ रहे हैं, तो उसी के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे भाई अभी कि latest travel to New Zealand क्या आपको जाना चाहिए, अगर जाना चाहिए तो कैसे, या फिर कौन से डॉक्यूमेंट्स से आपको ट्रैवल करना चाहिए। तो देखो भाई इस चैनल पे क्या होता है बेसिकली कि लोग एक्सपीरियंस शेयर करते हैं जब वो ट्रैवल करते हैं। तो, तो जब लोग जाते हैं तो उनको पता ही चल जाता है कि भाई अभी के टाइम में कैसा उनका ट्रैवल रहा, दिल्ली से कैसा रहा, या फिर ट्रांजिट उन्होंने कहीं पे लिया तो वहाँ पे कैसा रहा, और आगे फाइनल डेस्टिनेशन में जहाँ पे वो पहुँचे हैं वहाँ पे उनका एक्सपीरियंस कैसा रहा। तो देखो न्यूजीलैंड पे अभी रिसेंटली कुछ ट्रैवलर्स उन्होंने ट्रैवल किया है और बात हुई उनसे, तो उन्होंने बताया पूरा कि कैसा अभी प्रोसेस है, तो वही मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा अभी। सबसे पहले तो भाई जो डॉक्यूमेंट्स उनके पास या फिर आपके पास भी होने चाहिए वो कौन-कौन से, मैं वो बता देता हूँ। सबसे पहले भाई आपकी रिटर्न टिकट होनी चाहिए आपके पास। आपके पास जैसे अगर सेम एयरलाइन से आप ट्रैवल कर रहे हैं, इंडिगो से ट्रैवल कर रहे हैं, तो इंडिगो की ही रिटर्न टिकट आपके पास होनी चाहिए, या फिर जो भी एयरलाइन आपको अवेलेबल होती है बेस्ट चीप, उसी एयरलाइन को आप रिटर्न टिकट भी लो सेम पीएनआर पे और same airline. So that will help you. वो मैं बता देता हूँ कि कैसे होता है। जब आप एक्चुअली काउंटर पे जाते हैं बोर्डिंग पास लेने, तो बोर्डिंग पास लेने जब आप जाते हो तो वहाँ पे वो आपका एक पीएनआर नंबर होता है, आपकी टिकट पे जनरेट होता है जो, वो डालते हैं। वो डालने के बाद आपकी दोनों फ्लाइट्स, आपकी ट्रांजिट फ्लाइट, आपकी आगे की फ्लाइट, आपकी रिटर्न फ्लाइट, वो सारी उनके सिस्टम पे शो कर देता है। Then that is confirmed कि you are coming back to India, आप इंडिया वापस आ रहे हो, कोई ऐसा इशू आपको नहीं आएगा बोर्डिंग पास लेने में। तो ये तो बोर्डिंग पास का है, मैं आपको बता रहा हूँ कि आप कैसे कर सकते हो इस चीज़ को, आप ध्यान रखना। ये बड़ा ही सेंसिटिव टॉपिक है भाई और काफ़ी सारे लोग इसमें कंफ्यूज भी रहते हैं। तो रिटर्न टिकट आपकी होनी चाहिए, आपके पास होटल बुकिंग होनी चाहिए भाई। होटल बुकिंग में आप पेड प्रॉपर्टी वाला होटल कर लो, या फिर ऐसा होटल जो आपने पेड कर दिया हो, जिसे प्रीपेड बोलते हैं, जिसको पहले ही आपने पेमेंट कर दी है, तो दोनों ही एक्सेप्टेबल हैं। हाँ, आपके डमी नहीं होना चाहिए भाई, आपके नाम से वो कंफर्म जरूर होना चाहिए। इन केस जब आप होटल बुकिंग करते हो तो उस पर एक बुकिंग आईडी होती है, या फिर एक रेफरेंस नंबर होता है, या फिर बुकिंग नंबर होता है। उस नंबर से आपकी, जैसे वो नंबर डालेंगे तो हिस्ट्री पता चल जाती है कि आपकी बुकिंग फेक है या डमी है या फिर रियल है। तो रियल कंफर्म बुकिंग करो भाई, पे प्रॉपर्टी वाली करो, उसमें आपकी कार्ड, कार्ड की सिक्योरिटी लगती है, तो वो कर लो आप, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आप लोगों को, बड़े ही आराम से आप उससे ट्रैवल कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम भी नहीं आएगी।
तीसरी चीज़ भाई, एक travel insurance होता है, वो मैंडेटरी नहीं है। आजकल तो क्या होता है कि फ़्लाइट जब आप बुक करते हो तो साथ में ही ऑप्शन दे देता है कि आपको इतने का हम travel insurance दे रहे हैं, तो वो आपको और सस्ता पड़ता है। तो साथ के साथ आप वो मेरे हिसाब से पाँच सौ सात सौ रुपये का मिल जाता है same time the moment you will book the flight, तो सेम टाइम आपको मिल जाता है। तो ऐसे करके भी आप वो इंश्योरेंस ले सकते हो। और मैंडेटरी तो डॉक्यूमेंट नहीं है, लेकिन ये फिर भी आपकी सेफ्टी के लिए ये बेस्ट है। उसके बाद आप कैश कितना लेके जाते हो, बहुत सारे लोग पूछते हैं भाई कि कैश की क्या इशू है, कैश फ्लो, कैश कितना लेके जाना चाहिए और कितना उनके पास होना चाहिए। देखो कैश आप कितना भी रखो, लेकिन एटलीस्ट टू थाउजेंड से ज़्यादा वो नहीं होना चाहिए। एन जी डी बोल रहा हूँ मैं, न्यूजीलैंड डॉलर्स, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो इतना कैश आप कैरी कर सकते हो। उसमें ये बेनिफिट आपको मिलेगा कि न्यूजीलैंड डॉलर आप लेके जाते हैं तो जब एयरपोर्ट से एग्जिट करते हैं तो वहाँ पे आपको उसी कंट्री की करेंसी अवेलेबल होगी और उससे आप ट्रैवल कर सकते हो, खा पी सकते हो, सिम कार्ड ले सकते हो, तो काफ़ी सारी चीज़ें आप उसमें ले सकते हो। और बस, तो यहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो कंप्लीट हो जाते हैं। इसके अलावा भाई आप जब फ़्लाइट में जाते हो तो फ़्लाइट में जब ट्रैवल करते हो तो फ़्लाइट अटेंडेंट जो होते हैं वो आपको एक एक डिक्लेरेशन फॉर्म देते हैं। डिक्लेरेशन फॉर्म में आपको पूरा उसमें इन्फॉर्मेशन होती है कि आपको क्या क्या डालना है, क्या क्या आपको चेक करना है, क्या क्या चीज़ें आपके पास हैं, क्या क्या चीज़ आप लगेज में लेके आए हो और क्या आपकी डिटेल है, कहाँ पे आप रुकोगे, वो उसका एड्रेस कहाँ है और कौन सा होटल है, वो सारी डिटेल्स उसमें होती हैं भाई। वो ऑनलाइन भी कर सकते हो जाने से बेटर है भाई कि आप उसको फ़्लाइट में ही करना, क्योंकि फ़्लाइट में आपको पेपर मिल जाता है, ऑनलाइन आपको ऑनलाइन करके फिर प्रिंट निकालना पड़ेगा। तो पेपर पे आप सारी इन्फॉर्मेशन फिल आउट कर सकते हो, कैसे आपको क्या करना है उसमें सारी डिटेल्स होती है। भाई मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है कि क्या क्या इन्फॉर्मेशन आपको डालनी है और क्या क्या आपको डिक्लेयर करना है, वो बहुत ज़रूरी है। क्योंकि भाई जब आप कस्टम immigration क्लियर करने के बाद जब आप कस्टम पे जाते हो तो वहाँ पे वो चेकिंग होती है भाई, और उसमें आपको आपके फॉर्म के हिसाब से वो देखते हैं, अगर उनको कोई डाउट वाला आइटम लगता है तो भाई फोर हंड्रेड न्यूजीलैंड डॉलर का फ़ाइन भी लगता है। ये चीज़ भी आप ध्यान रखना, तो वो बहुत ज़रूरी होता है। और वो आप कैसे कर सकते हो, मैंने वीडियो बना रखी है, वो जाके देख लेना। अब बात आती है भाई कि जो जिन बंदों ने ट्रैवल किया है उन्होंने कैसे ट्रैवल किया और क्या उनका एक्सपीरियंस रहा। तो भाई अभी के टाइम में अगर कोई पूछे, उनका जो ट्रैवल एक्सपीरियंस है बड़ा ही स्मूथ रहा, कोई इतनी क्वेश्चनिंग नहीं होती नॉर्मल क्वेश्चन की for how many days you come here, ऐसा ही कुछ ऐसा उनका एक्सपीरियंस रहा। दो मिनट में वो उनका क्लियर हो गया था, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई। तो जिस भी भाई को देखो ट्रैवल करना है तो वो अपने सारे डॉक्यूमेंट्स, अपने वीज़ा, अपने अपने बिजनेस के डॉक्यूमेंट्स, अपने अपने पासपोर्ट, ट्रैवल हिस्ट्री वगैरह सारे डॉक्यूमेंट जो भी आपके पास हैं वो आप अपने पास रखो फॉर द सेफर साइड. और immigration में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, इधर भी कोई प्रॉब्लम नहीं आई, ट्रांजिट में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आई और आगे भी कोई प्रॉब्लम नहीं आई। तो जिन भी भाइयों को अभी ट्रैवल करना है न्यूजीलैंड, ये बेस्ट टाइम है, घूम के आना है, बेस्ट टाइम है। और आपको अगर कोई भी डाउट रहता है, देखो इस वीडियो में मैंने पूरी इन्फॉर्मेशन आपको दे दी कि पूरा प्रोसेस क्या है वहाँ पहुँचने तक का, है ना। तो इसके अलावा भी कोई डाउट रहता है भाई, अभी जो रिसेंट ट्रैवल किया जिन्होंने वो बड़े आराम से पहुँच गए। तो एक चीज़ मैं और बताना चाहूँगा कि जिनका वीज़ा पहले टाइम में आया हुआ है, आपको वेरीफाई आप उसको करवा के जाएं। अगर वेरीफाई नहीं हो रहा दैट मीन्स कि you will be facing a problem at the counter when you will get the boarding pass. ये चीज़ ध्यान रखना भाई। इसकी बारे में मैं आपको फिर कभी बताऊंगा क्योंकि ये बहुत लंबा टॉपिक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, जब भी आप जाओ अपने वीज़ा को वेरीफाई जरूर करा के जाना, अदरवाइज प्रॉब्लम आएगी। अगर वेरीफाई हो गया दैट मीन्स कि आपका रास्ता क्लियर है, यू कैन इजीली ट्रैवल, कोई इशू नहीं आएगा। तो काफ़ी सारे लोग पूछ रहे थे भाई, और आप लोगों के लिए यहाँ पे लोग लाइव एक्सपीरियंस शेयर करते हैं। आपको वीज़ा से रिलेटेड, आपको वीज़ा की सर्विस चाहिए, आपको ट्रैवल कैसे करना है किसी कंट्री में, क्या रूल है, क्या डॉक्यूमेंट्स हैं, ऐसी ही कुछ इन्फॉर्मेशन इस चैनल पे आती है। आपका अपना चैनल है भाई, वीडियोस को आप शेयर कर सकते हो और भी भाइयों के साथ जो ट्रैवल से रिलेटेड इनकी क्वेरी रहती है या कोई डाउट रहता है, और जो भी किसी का डाउट है तो भाई insta पे आप हमें फॉलो करो, वहाँ पे मैसेज करो, आपको डाउट भी है तो वो भी सॉल्व हो जाएगा भाई। सबको रिप्लाई मिलता है, मोस्टली कोई भी रिप्लाई क्वेश्चन करता है या फिर क्वेरी डालता है तो रिप्लाई सबको मिलता है भाई। तो फॉलो किया करो और वीडियोस को शेयर करना भाई और भी लोगों के साथ, ताकि थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन स्प्रेड हो सके, लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल सके और स्मूथली लोग ट्रैवल कर सकें। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye, thank you so much.